आपने बताया मैम कि ज्यादातर युवक थे जहां जो साउथ अफ्रीका में जिन लोगों में ये पाया गया और वहां पर उन्होंने जीनोम सीक्वेंसिंग की। सिम्टम्स को लेकर क्या कोई रेकरिंग पैटर्न वहां पर दिखा है? क्योंकि ऑफ हैंड जब हम लोगों ने कई जगहों पर रिसर्च, कई आर्टिकल्स को वहां पर पढ़ा तो वो कह रहे थे कि सिम्टम्स जो वहां पर दिखे वो माइल्ड ही थे, हेडेक और हल्का फीवर। क्या रेकरिंग सिम्टम्स की कोई प्रिलिमिनरी रिपोर्ट आपके पास है जिसके बिना पर आप कहें कि कंफर्म्ड अभी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि कम्युनिटी में कैसे बिहेव करता है उसके लिए तो इंतजार करना ही होगा, लेकिन कुछ शुरुआती रिपोर्ट्स हैं क्या सिम्टम्स के बारे में जो आपके पास हो?
जो दक्षिण अफ्रीका में जो डॉक्टरों ने सबसे पहले देखा, उन्होंने कहा कि ये सिर दर्द और बदन दर्द और कुछ टायर्डनेस के सिम्टम्स दिखाई दिए, पर उन्होंने खुद ये भी कहा कि वो सिर्फ पहले पहले इनिशियल रिपोर्ट्स हैं, पहले 20 या 30 केस में, और ज्यादातर उसमें युवक थे। तो इसलिए उन्होंने भी खुद कहा कि इसको लेके ना चलें कि ये वायरस जो है ये माइल्ड है या वीकर है या इसके सिम्टम्स अलग हैं, क्योंकि पहले भी ऐसे कई रिपोर्ट्स आ चुके हैं। और मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगी कि सिम्टम्स के ऊपर वेरिएंट को पता लगाना ठीक नहीं है, ये साइंटिफिकली बिल्कुल गलत रहेगा। तो मेरे ख्याल से अभी ज्यादा स्पेक्यूलेट नहीं करना चाहिए, हमें सावधानी रखनी चाहिए। और जो जीनोम सीक्वेंसिंग चल रही है सब देशों में, भारत में भी कंसोर्टियम बना है इंसाकॉग, जो कई राज्यों में लैब्स इसके ऊपर दिन रात काम कर रही हैं। तो जैसे जैसे दिन निकलेंगे इस वेरिएंट के बारे में और जानकारी मिलेगी, और जैसे ही हमें मिलती है हम सबको बताते रहेंगे।
जी बिल्कुल मैम, आपने म्यूटेशंस की बात की और कहा जा रहा है 30 प्लस या फिर लगभग 50 म्यूटेशंस इसमें पाए गए हैं। म्यूटेशंस और जो अभी हमारे पास उसके स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी है उसके नजरिए से अगर हम देखें तो डेल्टा वर्सेस ओमिक्रॉन आप कहां पर देखते हैं म्यूटेशंस के नजरिए से जो अभी साइंटिफिकली आपको समझ में आ रहा हो?
तो जब वैज्ञानिकों ने इस ओमाइक्रॉन के बारे में सबसे पहले देखा उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में और फिर हमें पेश किया, तो सबसे एक्चुअली सरप्राइज की बात ये थी, आश्चर्यता की बात ये थी कि इसमें म्यूटेशंस पहले के वेरिएंट से इसमें बहुत ज्यादा थे। तो अप्रॉक्सीमेटली 50 म्यूटेशन थे, जिसमें 30 लगभग म्यूटेशन स्पाइक प्रोटीन पे थे। जो स्पाइक प्रोटीन वो है जो वायरस को हमारे
सेल्स में एंट्री देता है,
नाक के अंदर सेल्स में एंट्री करता है। तो उसमें जब म्यूटेशंस होती हैं तो वो वायरस के प्रॉपर्टीज को, लक्षण को बदल सकता है, जैसे कि वो ज्यादा अच्छी तरह से ट्रांसमिट करे, इन्फेक्शन करे। बट एक चीज और मैं कहना चाहूंगी वैक्सीन्स के बारे में कि जितने भी आज अभी तक वेरिएंट्स हमने देखे हैं उसमें कोई ऐसा वेरिएंट नहीं है जो बिल्कुल वैक्सीन्स जिस पे काम नहीं करती हैं, कुछ ज्यादा कुछ कम, परंतु ऐसा कोई वेरिएंट नहीं है अभी तक। तो इसलिए हमें मेरे ख्याल से ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है कि वैक्सीन्स काम नहीं करेंगी पूरी तरह से, क्योंकि एक तो एंटीबॉडीज जनरेट करती हैं हमारे बदन में, परंतु उसमें दूसरे तरह के सेल्स भी होते हैं हमारे इम्यून सिस्टम में, टी सेल्स जिसे कहते हैं, तो उनको आसानी से हम लोग नाप नहीं सकते खून में, परंतु वो ही हैं टी सेल्स जो निमोनिया होने से, बहुत बीमार होने से हमें सुरक्षित रखती हैं।
जी मैम।
तो अभी तक यही मान के चलें कि वैक्सीन प्रोटेक्ट कर रही हैं। और दूसरी बात यह है कि आज अभी तक तो डेल्टा ही है, पूरी दुनिया में 99% ऑफ केसेस तो डेल्टा से हो रही हैं, तो अभी हमें डेल्टा से ही बचने का टाइम है, पर आगे जाके ये ओमाइक्रॉन है, आगे भी वेरिएंट्स आ सकते हैं। तो जितने जल्दी हम वैक्सीनेशन पूरी तरह करें और इसका जो है कंट्रोल करें, ताकि इसको एक मौका ना मिले बदलने का, जितना जितना मौका मिलता है वायरस को उतना ये वेरिएशन करता रहेगा।
जी ठीक। तो समराइज करें आपकी बात को तो आप कह रही हैं कि अभी तक हमारे पास प्रमाण नहीं है कि ये वैक्सीन कारगर नहीं होंगे अलग अलग म्यूटेंट्स पे, इसीलिए वैक्सीन का प्रोग्राम हर देश को वैसे ही आगे ले जाना चाहिए, आम लोगों को वैक्सीन वैसे ही लेना चाहिए। इसी के साथ जोड़ते हुए बूस्टर डोज पर आपकी क्या राय है, अगर आप संक्षिप्त में समझा सकें।
तो सबसे पहले ये जरूरी है कि हर देश में जो हाई रिस्क ग्रुप है उनकी पूरी तरह से वैक्सीनेशन हो। That is जो 45 साल से ऊपर लोग हैं, स्पेशली जिनके अंडरलाइंग डिजीजेज हों जैसे शुगर की बीमारी या हाई ब्लड प्रेशर की, बट ज्यादातर बीमारी हम और मौत जो हुई है वो 45 साल के ऊपर के लोगों में हुई है। तो 45 साल के ऊपर वाले सब 2 डोज का वैक्सीनेशन पूरा करें, ये हर देश के लिए सबसे पहला प्रायोरिटी है। और दूसरा ग्रुप वो है health care workers, doctors, nurses, बाकी लोग जो हेल्थ में काम करते हैं, फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, जिनके लिए बहुत पब्लिक के साथ इंटरेक्शन करनी पड़ती है। तो जब ये ग्रुप्स पूरी हो जाएंगी उसके बाद ये सोचा जा सकता है कि उससे एज ग्रुप कम, कुछ देशों में बच्चों में भी वैक्सीन देने लगे हैं, पर ज्यादातर हमने देखा है कि बच्चों में ज्यादा सीरियस बीमारी नहीं होती।
हाँ
अब बूस्टर्स की बात इसलिए हो रही है क्योंकि कुछ देशों में ये देखा गया कि 6, 7, 8 महीने वैक्सीन लगाने के बाद उसकी जो एफिकेसी है वो कुछ परसेंटेज पॉइंट कम हुई है। जैसे 90% पे जो एफिकेसी थी वो 80% पे आई है।
जी
तो बूस्टर लगाने से वो ये मान के चल रहे हैं कि उसको दोबारा हम बड़े हाई लेवल पे उसको ला सकें। तो इस तरह से अभी तक इंडिया का कोई डेटा नहीं है कि वैक्सीन्स का जो इफेक्टिवनेस है वो कम हो रहा है या कुछ एज ग्रुप्स में उसका असर कम हो रहा है। तो ये डेटा को देख के हर देश को ये निर्णय लेना पड़ेगा कि बूस्टर्स क्या देने चाहिए कि नहीं, और किस एज ग्रुप में देने चाहिए, कौन से ग्रुप को देने चाहिए और कौन से इंटरवल पे देनी चाहिए, क्योंकि वैक्सीन्स भी हर देश में अलग अलग वैक्सीन यूज कर रहे हैं, उनकी प्रॉपर्टीज अलग अलग होती हैं।
जी।
तो ये जो है ये भारत को अपने डेटा लेके देख के उसके बाद उसका निर्णय करना पड़ेगा।
भारत के नजरिए से अगला सवाल है आपसे, क्योंकि कई मुल्कों ने अब साउथ अफ्रीका, हांगकांग इन जगहों से आने वाले विमानों को रद्द कर दिया है, बंद कर दिया है। क्या आपको लगता है भारत को भी ऐसा ही कोई फैसला लेना चाहिए? और इसी के साथ लॉकडाउन को लेकर आपकी क्या राय है?
तो पहले हम ट्रैवल की बात करते हैं कि WHO ने ट्रैवल गाइडेंस अपडेट किया है, देशों को बताया गया है कि किस तरीके से। तो हमारा अप्रोच ये है कि एक रिस्क बेस्ड और कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच होना चाहिए। सिर्फ एक कोई एक्शन लेकर हम लोग सावधान नहीं हो पाएंगे। जैसे कि कुछ देशों ने सिर्फ सेलेक्टेड देशों से ट्रैवल बैन किया है, और अब जैसे हम देख रहे हैं कि ओमाइक्रॉन तो कई देशों में ऑलरेडी है, तो कुछ देशों को टारगेट करने से ये मतलब कोई साइंटिफिक तरीका नहीं है रोकने का। इससे बेहतर ये है कि एक कॉम्प्रिहेंसिव स्क्रीनिंग प्रोग्राम, जितने भी ट्रैवलर्स आ रहे हैं, इंटरनेशनल ट्रैवलर्स, वो PCR कराएं, आने से पहले उनका PCR test हो।
क्या लॉकडाउन लगाने की नौबत आ सकती है जैसा सेकेंड वेव में हमने देखा था?
अगेन WHO ने ये भी बहुत साफ साफ कहा है कि हम लोग लॉकडाउन जो है वो बहुत एक एक्सट्रीम स्टेप है, जब बाकी सब उपाय फेल हो जाते हैं तब जाके लॉकडाउन को देखना चाहिए, क्योंकि उसके बहुत इफेक्ट्स होते हैं, बहुत इम्प्लीकेशंस होते हैं, जैसे हमने खुद देखा है कई देशों में। तो लॉकडाउन एक जल्दी से या आसानी से लेने का कोई निर्णय नहीं है, ये बहुत गंभीर चीज होती है।
जी,
तो इससे लॉकडाउन से पहले ऐसी बहुत चीजें हैं जो हम कर सकते हैं।
बहुत धन्यवाद आपका Soumya Swaminathan जी, जो कि मुख्य वैज्ञानिक है WHO की, आज तक पर हमारे साथ लाइव जुड़ी थी। और जैसा आपने सौम्या जी कहा, बिल्कुल सही बात है, हम इस वायरस से थक गए हैं, लेकिन ये वायरस अभी थका नहीं है और इसीलिए हमें अभी मुकाबला डट कर करना पड़ेगा। पूरी मानवता को इसके खिलाफ एकजुट होकर ये समझना होगा कि बचाव ही तरीका है और कम से कम भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें, मास्क हमेशा पहन कर रखें, खुला कम से कम खुले रखें खिड़कियों को, दरवाजों को, खुले में लोगों से मिले तो वो बेहतर है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सौम्या जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।